अपने इस बेटे को फिल्मों के लायक नहीं समझते थे कादर खान, उसी के हुनर ने सीना किया चौड़ा। हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कादर खान के बारे में और उनके बेटों के बारे में, जो कि बेहद आपको पसंद आएगी। और ये video आपको जरा सा पसंद आती है तो दोस्तों video को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा।
भारत के मशहूर कॉमेडियन में दिवंगत एक्टर कादर खान का नाम जरूर आता है दोस्तों। कादर खान भले ही इस दुनिया में ना हो, लेकिन उनकी ज़बरदस्त कॉमेडी आज भी लोगों को हंसाने पर मजबूर कर देती है। कादर खान ने अपने करियर में कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया है दोस्तों। कादर खान इंडस्ट्री में उन चंद अभिनेताओं में से एक थे जो लोगों को हंसाने के साथ साथ रुलाने का भी हुनर रखते थे। जानकारी के मुताबिक दोस्तों कादर खान ने अजरा खान से शादी की थी, जिनसे उन्हें तीन बेटे हैं। आज के इस पोस्ट में हम आपको मुलाकात कराएंगे दोस्तों कादर खान के बेटे से। कादर कादर खान के तीन बेटे हैं, जिनका नाम है सरफराज खान, कुदूस खान और शहनाज खान। दोस्तों जब कादर खान की मृत्यु हुई थी तब उनके बेटे सरफराज बहुत ही चर्चा में आए थे। सरफराज की एक लेटेस्ट फोटो उस समय सोशल मीडिया पर बहुत viral हो रही थी, जिसमें वो अपने पिता कादर खान और भाई के साथ नजर आ रहे थे। फोटो में आप देख सकते हैं दोस्तों कि कादर खान के बीच में सफ़ेद टी शर्ट पहनकर बैठे। दोस्तों कादर खान का कनाडा में निधन हुआ था। कादर खान सिर्फ अभिनय ही नहीं बल्कि पारिवारिक जीवन में भी बहुत ही अनुशासन रखते थे। उनके बेटे सरफराज खान और शहनाज खान ने एक इंटरव्यू में अपने पिता से जुड़े कई अनसुने किस्से साझा किए थे। दोस्तों बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता, बेहतरीन डायलॉग राइटर और निर्देशक कादर खान का इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक दोस्तों कादर खान का जन्म 22 अक्टूबर 1935 काबुल में हुआ था। उन्हें उर्दू, hindi, अंग्रेजी और पश्तो भाषाएं आती थी। कादर खान ने अपने बेटे की कभी किसी से भी सिफारिश नहीं की। उनके बेटों ने किसी एक इंटरव्यू में किस्सा साझा किया था। दोस्तों कादर खान ने बॉलीवुड में करीब 300 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किए थे। जब कादर खान एक साल के थे तब उनका परिवार मुंबई में आकर बस गया था। उन्होंने इस्माइल यूसुफ कॉलेज से ग्रेजुएशन किया था। दोस्तों M H Siddiqui college of engineer में भी वो प्रोफेसर रह चुके हैं। इसके बाद कादर खान ने बॉलीवुड में बहुत ही नाम कमाया। सरफराज के पिता यानी कादर खान नहीं चाहते थे दोस्तों कि उनका कोई भी बेटा एक्टर बने। उनका सपना था कि पहले सभी अपनी पढ़ाई पूरी करें। पढ़ाई पूरी करने के बाद जब सरफराज ने अपने पिता को एक्टर बनने के बारे में बताया तो उन्होंने ये कहकर मना कर दिया दोस्तों कि वो कोई अमिताभ बच्चन नहीं है और उन पर पैसे लगाने से पहले वे दो बार सोचेंगे।
पिता की ऐसी बात सुनकर दोस्तों सरफराज को बहुत दुख हुआ, लेकिन उन्होंने अपने दम पर कुछ करने की ठान ली। इसे किस्मत का खेल ही कहा जाएगा कि उन्होंने फिल्मों में भी काम मिलना शुरू हो गया। वो बात अलग है कि वो फिल्मों में अपनी पहचान नहीं बना पाए दोस्तों।
कहने के तो दोस्तों सरफराज ने सलमान खान के साथ तेरे नाम और वांटेड में किया है काम, लेकिन एक हीरो के तौर पर सफलता उनसे कोसों दूर रही है। लेकिन हीरो न बन पाने से सरफराज हताश नहीं हुए दोस्तों। हीरो बनने का जो सपना वो पूरा नहीं कर पाए, उस सपने को सरफराज ने नए एक्टरों के जरिए पूरा करते हैं दोस्तों। सरफराज आज अपनी एक्टिंग एकेडमी चला रहे हैं, जिसमें वो नए लड़के लड़कियों को एक्टिंग वर्कशॉप कराते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों सरफराज का अपना एक थिएटर ग्रुप भी है, जो कल के कलाकार इंटरनेशनल थिएटर कंपनी के नाम से है। इसके बैनर तले कई प्ले कर चुके हैं। ताश के पत्ते, लोकल ट्रेन, बड़ी देर की मेहरबान आते आते जैसे कई नाटकों के जरिए सरफराज खान ने थिएटर की दुनिया में अपना नाम कमाया है। जानकारी के मुताबिक दोस्तों सरफराज अपने पिता कादर खान को कई फिल्मों में असिस्ट भी कर चुके हैं। इसके अलावा वो कई प्रोडक्शन कंपनी भी चला रहे हैं। आज सरफराज फिल्मों के बादशाह भले ना हो, लेकिन थिएटर और प्रोडक्शन में उनका कोई शान नहीं है दोस्तों। इतना ही नहीं, सरफराज खान होटल मैनेजमेंट में डिप्लोमा भी कर चुके हैं।
दोस्तों कादर खान के बेटे सरफराज को देखकर सोशल मीडिया पर लोग अपनी हैरानी जता रहे हैं। कुछ लोग का कहना है कि उन्हें मालूम ही नहीं था कि कादर खान के बेटे भी हैं। वहीं कुछ लोग सरफराज खान की तुलना बॉलीवुड की एक्टर गोविंदा से करते हैं। तो आपको कैसे लगे कादर खान के बेटे सरफराज?
दोस्तों कादर खान की फैमिली और कादर खान की स्टोरी कैसी लगी जरूर कमेंट में बताइएगा। और ये video आपको जरा सा पसंद आई तो video को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही नई video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।